सीम भुपेश बखिल ने मंगलवार को नवार राइपूर अटल नगर में करोडों के विकास कारे की सौगाद दी सीम ने यहाँ तीन महत्वपोन परियोचनाओं का शिला नियास किया जिन में कमर्शल हब, एरो सिटी और शहीद स्मारक शामिल है इस मौके पर सीम भुपेश बखिल ने कहा कि आज का दिन बहुत विशेश है क्योंकि देश के सबसे बड़े थोक व्यवसाइक बाजार का शिला नियास आज 36गर की नवाराइपूर में हो रहा है जिसे राज के लाखों लोगों को रोजगार भी मिलेगा उन्होंने कहा कि आने वाले भाविशे को देखते हुए ये भुमिपूजन शिला नियास और लोकारपन किये जा रहे हैं राज के लोगों की हमसे आपक्षाई थी जिन्हें साकार करने के लिए हमने एक मजबूत कदम आगे बढ़ाया है मंदी की निस्ताव अन शक्तिग्धरमे बहुत हुए और लगातार जन पारंपरी जन बंदी है वोकर से आगे बढ़ने भान संग्राण लगी 25 तव्य है मेर भान संगरां केंडरे हैं, 2000 अभी हमार सिचाइटी होगी, और वी कारण है, कि ये साल एक साथ लाख मिट्टिक तर भान खरीब एक बार, ना किसान मल्ले का फ़ानी होई ना अधिकारी मल्ले तखरीफ होई, मैं को अब का भान खरीब अधिली खरकाले जुगुना भान खर साल खरीबे, अब कोई परफानी नहीं होई, ये कर कारण है कि बहुती सुचाइटी रूप से, द्यस्तित रूप से सब काम हो हो न्यू वीडियोज की अप्टेच पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूज को और बेल आइकन को दबाएं ये है इंदू ब्राटकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज हर पल, हर शन, हर सच